हेलो फ्रेंड्स कुख विसोनम में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए यह पीनट की रोल बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसको कि आप ट्रिक्स के साथ बनाएंगे तो जरूर बना पाएंगे तो चलिए इसको बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले मैंने यहां पर एक कप यह पीनट ले लिए हैं इनको मैं ड्राय रोस्ट कर रहे हूं इसलो टू मेडियम फ्लेम पे यह आप रोस्ट कीजिएगा अगर आप तेज आज में इसको रोस्ट करेंगे तो यह बाहर से जल जाएंगे और अंदर से क्रिस्पी नहीं होंगे तो यह देखिए निकाल दी है मैंने यह पीनट की और इसको मिक्सर गैंडर में डाल के इसको रुक रुक के चलाएंगे फ्रेंट्स अगर एकदम से चलाएंगे तो यह गीला हो जाएगा पेश्ट और यहां पर मैंने आधा कप सुगर लिया है और आधा कभी वाटर लिया है सुगर को जब तक की पकाएंगे वाटर में जब तक की पूरी तरह से सुगर डिजॉल्व नहीं हो जाए और यह जो मिक्षर हमने बनाया था यह पूरा का पूरा इस शुगर में डाल देंगे और यहां पर मैं चार छोटे चममच मिल्क पाउडर एड़ कर रही हूं इसके रिच टेस्ट के लिए आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं तो यह देखिए इस तरह से इसको पका लेंगे पांच मिनट और पकाएंगे इसको स्लो आज में पकाएंगे आज इसकी तेज नहीं करेंगे इस तरह से पक जाएगा जब यह देखिए तो एक प्लेट में हम घी से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से और यह सारा का सारा जो मिक्षर है वो प्लेट में ऐसे ट्रांसपर कर देंगे और अब यह थोड़ी देर के लिए हम इसको ठंडा होने देंगे थोड़ी देर हो गई है पांच मिनट हुए है करीब और यह बटर पेपर ले लिया है तो यह सारा का सारा जो मिक्षर ह देंगे फ्रेंड और इसके बाद हम इसको हाथों से दबा-दबाके ये टो की तरह यह फॉर्म हो जाएगा बटर पीपर के साथ दबाएगे नखी तो आपके हाथ में चिपक जाएगा तो अब देखिए इसको वब इस भाई पर में लपेट के एक रोल शेप में कर लें तो यह देखे इस तरह से हमने बटर पेपर में इसको लपेट लिया है आप चाहिए तो सिल्वर फोईल में भी लपेट सकते हैं तो इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था फ्रेंट्स 15-20 में ठो चुके हैं यह हमारा सेट हो गया है रॉल तो इसको बटर पेपर से रिमूव क कर लेंगे और अगर आपके पास सिल्वर वर्क है तो आप लगा दीजिएगा मेरे पास था तो मैंने यहां पर सिल्वर वर्क लगाया है इसको बहुत ही आसानी से इस तरह से निकाल लेंगे यह देखे, इसको हाथों से थोड़ा सा इस तरह से रूल कर लेंगे, यह देखे कितना स्मूध हो गया, अब इसमें हम यह सिल्वर वर्क लगा ले रहे हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, किसी ड्राइफ रूट से अगर गार्निशिंग करनी हैं तो वह भी आप कर सकते हैं, तो अब इसको हम चाकू से इस तरह से रोल शेप में कट कर लेंगे, आपको मेरी रेस्पी कैसी लगती है, प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताइए, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे, ता